नाम कर्ण संस्कार अपने वैदिक रीति नियमों के अनुसार ही करें और कहां करें ये भी सुन लो घर में करें ये तो चलो ठीक है घर में हम आचारे जी को बुला कर नाम करें तो किसी तीर्थ में जाकर के किसी गंगा के तट या यमुना जी के तट सर्यू जी के तट किसी नदी के तट पर विराजमान होकर और वहां पर गाय के गोबर से लेपन करके बच्चे को वहीं गाय के गोबर पर जहां लेपन किया जाए वहीं उसका पालना रखा जाए और नाम करन संसकार कराया जाएं। जब आप इन नियमों के अनुसार बच्चे का नाम करन संसकार करते हैं तो निश्चित रूप से आपके बच्चे में संसकार आएंगे ही।